दुनिया भर में बॉलिवोड फिल्म्स अपने गानों के लिए काफी मश्यूर है यही गाने हमारे फिल्म्स को स्पेशल बनाते हैं यह सब भी आपके प्यार के उतने ही हगदार है जितने के हमारे आक्टिर्स आईए जानते हैं उनके बारे में जो हमारे जिन्दगी को सुरों से भर देता है इस हफ़ते में हमारे चुनिंदा कलाकार है एयार रह्मान जो सिर्फ संगितकार ही नहीं गायब भी है अपने शुरुआती दोर में एयार रह्मान ने आडविटिस्मन्स और डॉक्यूमेंटरीज में म्यूजिक देने से अपने करियर की शुरुआत की थी 1992 में तमिल फिल्म रोजा से उन्होंने फिल्मी दुनिया में अपना पहला कदम रखा तब से लेकर आज तक उन्होंने कई तमिल, हिंदी और अंतराश्य फिल्मों में अपना संगीत दिया है दुनिया भर में इनके करोणों फैंस है जो इन्हें बेहत पसंद करते हैं इन्हें प्यार से मुजार्ट अफ मडरास भी बुलाया जाता है 1992 में जैसे ही इन्होंने फिल्मों में अपना संगीत देना शुरू किया तब ही उन्होंने पंचतन रेकॉर्ट इंच की शुरुआत की फिर 2005 में इसे और बड़ा बना कर ऐसे A.N. स्टूडियो का नाम दे दिया गया आज ही हमारे देश के सबसे मशूर और आधूनिक रेकॉर्डिंग स्टूडियोज में से एक है अपनी पहली फिल्म रोजा की म्यूजिक के लिए उस साल के नाशनल अवाज में A.R. रह्मान को रजट कमल अवाज से नावाजा गया इस फिल्म के बाद फिल्म बॉंबे में दिये गए उनके संगीत ने उनके नाम पे कई रेकॉर्ड्स बनाए इसके बाद तो दिल से ताल और रंगीला जैसी फिल्म्स में इनके दिये संगीत की काम्याभी के चलते बॉलिवुट में इनका नाम सबसे बहतेरीन संगितकारों में शामिल हो गया 2009 में उन्होंने हॉलिवुट की एक फिल्म कपल्स रिट्रीट में म्यूजिक देने से अपने सफर की शिरुआत की और इस सफर का अब तक सबसे काम्यार किस्ता है एक स्लम डॉप मिल्लेर में दिये इनके म्यूजिक का फिल्मों में म्यूजिक देने के अलावा एयर हमान काफी और प्रोजेक्ट से भी काम करते हैं 1997 में हमारे देश की अजादी के पचासवे साल में एयर रहमान ने वंदे मातरम रिलीज किये थे वंदे मातरम का ये वर्जिन लोगों के दिलों में आज भी जिन्दा है रहमान ने आज तक 6 नाशनल अवर्ज, 2 ओसकर्स, 2 ग्रामी, 1 बाफ्ता, 1 गोल्डन ग्लोब, 15 फिन फेर अवर्ज, 17 फिन फेर साउथ अवर्ज जीते हैं इसके अलावा Trinity College of Music, Berkeley College of Music और Ohio में Miami University ने अपने सबसे उचे सम्मान से इनका सतकार किया है इनके संगीत, इनकी कला, लोगों के दिलों को और उनकी जिन्दगियों को चू जाती है रहमान साब हमें आपके आने वाले संगीत का दिल से इंतजार रहेगा इस फीचर में आज के लिए इतना ही, ऐसे और अपडेट्स के लिए देखते हैं रहेए What's Up Bollywood तब तक Keep It Filming, Keep It Bollywood